नमस्कार दोस्तों स्वागते हैं आपका इस टेडी फॉर्ट सिविल सेज में वीडियो को पूरा देखिए कोई भी आपका फीडबैक है कोई सजेसिन है तुरंद वीडियो में कमेंट करके जरूर पता हिए अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीड कर सकते हैं इस्टाग्राम पर हमारा प्रेज जरूर कर लेगा इस्टेडी फॉर्ट सिविल से सारे कोईशन अटेम्ट करिया और इसको अपना तुरंद कमेंट करके बदोस्तों नमस्कार स्टेडी फॉर्ट सेज में आप सभी का स्वागत हैं यहां पर हम लोग एपीएस व क्योंकि काफी एक्सपेक्टेड क्वेशन होते हैं इनको आप फॉलो किजिएगा ग्रूपस हमारे अभी चल रहा हैं अगर आप एड्मिशन चाहते हैं पूरी तयारी के बहुत ही कम टाइम में टूर्द पॉइंट इस्टेडी मिटेरियल के साथ तो हमारे साथ इसके पास यूनिक अबिलिटीज हैं जिसमें से मल्टिपल लैंगुजेज यह बोल सकती हैं खास करके उडिया और इंग्लिश तो ऑप्शन सी हाली में विश्व यूवा कोशल दिवस 2023 कब बनाया गया तो यूथ स्किल्स डे मनाते हैं 15 जुलाई को और एक ध्यान रखेग याद रखें हाली में किस संस्था ने एटी एचार वर्ड फ्यूचर स्किल अवर्ड दोज़र जीता है ठीक है तो हमारी पब्लिक सेक्टर अंडर्टेकिंग है जो एंटी पीसी ठीक है इन्होंने बेस्ट यूजेज ऑफ आर्टिफिचल इंटेलिजेंस वर्चुल लर्नि लड़ा गया था काफी फेमेस बैटल है नॉम्बर ग्यारो सिक्यानबे प्रतविराज चौहां थर्ड है न थोड़ा यह चीज भी ध्यान देने के जुरू होते हैं यहां पर क्यूब कई बार इस तरह से दे करके कंफ्यूज करता हैं ध्यान रखेंगा है गौतम बुद्ध में कई सारे अलग-अलग शाशक हुए और कई सारी प्रसिद्धियां भी होंकी तूसी क्रम में है कि सरवादिक विद्वान शाशक जो खगोल शास्त्र गडित एवं आयुर्विज्यान समेत अनेक विधाओं में माहि था ठीक है तो कई सारी यहां पर जैसे यह जो चीज़ बारत के कौन साराज चीन की सिमा को नहीं चूता है तो चीन के साथ उड़ी सा कहां लगेगा यह बहुत नीचे है ना सिक्के मुत्रा खंड और अरुना चलो गया इमाचल प्रदेश ठीक है इसके अलावा उपर में लंताक है न कम तापमान मापनी के लिए इसमें से किसका तो बहुत ही लोगट एक टेखनर पाटतों को उसको तो यहाँ पर आपाइर में से कर लेते हैं उस हो रही है तो उस रोटेशन की स्पीड को टैको मीटर में मीजर करते हैं तो चार हम नहीं यहां पे देख लिए अनीमिया निमने लिकितम से किस विटामिन में से स्वर्य उसकी कमी से होने माला रोग है तो इनीमिया यानि कि जो एक low blood level की विमारी होती है जो red blood cells हमारी है उसकी कमी होने लगती है तो अगर body हमारी process नहीं कर पा रही है vitamin b12 या फिर हम इसका proper intake नहीं ले रहे हैं तो इसकी वज़़े से होता है यान फॉलेट यह ध्यान रखिएगा option d निकट द्रस्टी दोश के इलाज के लिए निमलकित में से किस प्रकार का lens यूज करते हैं ठेक है तो myopia बिसिकली near sightedness जो आप कहते हैं दूर की वस्तों को देखने में हमें problem होती है इसमें तो क्या करेंगे हम इसमें जो है concave lens यूज करते हैं ठेक है जो कुछ ऐसे होता है ठेक option b जो हमारी होती है यह far sightedness तो उसमें हम जो है convex को यूज कर लेता है हाली में प्रकाशित पुस्तक गांधी सियासत और साम प्रधाइकता यह अप्रेल 2030 में पुस्तक प्रकाशित हुई थी तो इसके राइटर का हमें नाम बताना है तो बस नाम ध्यान रखेंगे राइटर का और बुक का पियूश बाबेल जिमने लिकित में से कौन AC को DC में परिवर्दित करता है alternating current को direct current में use मतलब convert करने वाला हमारा जो यहाँ पर object होता है यह होता है rectifier इसको ध्यान रखेंगे पूचा जाता है एकसर जिमने लिकित में से कौन सा gober gas का घटक नहीं है पहले cooking बगएर के लिए काफी use होता था gober gas जिसको bio gas भी कहता है तो basically क्या होता है इसमें कि organic waste हमारा जो होता है cow dung बगएरा कह लिए तो और इसकी oxygen की absence में जो breakdown होता है उसके मादियम से इसका उत पादन होता है इसमें मुख के component होता है methane CH4 लगबख 60-50% अगर हमें की unit की बात करें ठेक उसके बाद second position में इसमें में लेता है carbon dioxide को लगबख 30% और बाकी जो ratio बचा उसमें hydrogen गया जाता है इसके लाव कुछ sulfur के compound आ जाते हैं ammonia इसमें नहीं होता है इसमें से कौन सा रोग और अंग सही सुमिलित नहीं है तो बीमारियां और उससे प्रभावित होने वाला हमारा body का पार्ट तो जो है ट्राकूमा गलत है ट्राकूमा से कान नहीं आखे खराब होती है आइस की बिमारी है और बैसिकली यह बैक्टीरिया से होता है कॉजटीव एजेंट भी ध्यान रखेंगे इनफेक्टेड कोई हो उसके आई ड्रॉपलेट्स है अगर स्प्रेड होते हैं दूसरे वेक्ति को तो उसरे ट्राकूमा हो सकता है अन्य विकल ठीक है इनको देख लिज़े कौन सी सदिश राशी है पहले हमने बात की है वेक्ट कुछ रचनाएं पूछ लियाती है ब्रयत सहिता पंच सुधांतिका और दवग्य वल्लब यह तीन तो हैं ब्रहमस्पूट सुधांत जो है इसके लेकक हैं ब्रहम गुप्त इनके नाम भी ध्यान रखेंगा निमने लिकित में से किस छेत्र को भारत का चावल का कटोरा कहते है राइस बाउल ओफ इंडिया तो मैसिव प्रोडक्शन है इंडिया में देखेंगे राइस का जो करने वाला छेत्र है भारत का कृष्णा गोदावरी रिवर का जो डिल्टा का रीजन है वोग रूप से आ विष्णा की साहिग ने दिया है उत्तर प्रदेश राष्टी विधि विश्व इद्याले का नामकरण किसके नाम पर किया गया है तो लॉइ इनुवर्स्टी कंस्ट्रक्ट हो रही है प्रयागराज में ठेक है और इनको राजेंदर प्रशाद जी के नेम पर रिनेम किया ग प्रश्टी के साथ सही सुमिलित नहीं है तो एक कुछ प्रमुक हैं जो पूछे जाते हैं अक्सर इसमें से रंगना थेट्टू तमिलाडू में नहीं करनाटका में यही वाला गलब था अन्य विकल्ब को जो भी हैं यह देख लिए एक बार हाली में खबरों में रही पुस्तक कारगिल एक यात्री की जुबानी एक इसको किस ने लिखाया है तो कारगिल वार में हमारे जो भारती वीर शहीद हुए उनकी कहानियों से सम्मुन्दित एक पुस्तक है चेक रिशी राज के दौरा लिखी गई है हाली में किस देश के स्तार क्रिकेटर स्टूर्ड ब्रॉड ने इंतरास्टी क्रिकेट से सन्यास की घोश्टा किया है तो ये स्टूर्ड ब्रॉड इंग्लैंड के खिलाडी है चेक ऑप्शन बीइन होने एनाउंस किया था रिटेर्मेंट कुछ short forms कौन सा सुमरित नहीं है ये बताना है तो NDRF वा अलग अलत है National Disaster Response Force होता है ठीक है अन्य विकल्ब सब ठीक है इनको देख लिजे एक बार भारत में GST लागू करने का सुझाव किस समिती ने दिया था तो जो Goods and Services Tax इंट्रोड्यूस हुआ फाइनली 2017 में तो कई सारे recommendation पहले इसके आ चुकी थी जैसे के 12th Finance Commission में इसको बारे बताया है उसके बाद उसी समय 2005 में कमिटी एक बनी थी विजय के लिकर कमिटी है ना इन्होंने सुझाव दिया था option C संसत सर कितने दिनों की अनुपस्तेती के बाद किसी संसत को अयोग इगोशित कर दिया जा सकता है तो कोई भी member of parliament बिना inform किये हुए house को अगर 60 दिन तक absent रहता है ना दो महीने तो वो जो है disqualify किया जा सकता है ठेक ध्यान रखेंगे से संविधान के की सनुच्छेत में कहा गया है कि वनों और वने जीवों सहित प्रकृतिक पर्यावराण की रक्षा एवं सुरक्षा करना प्रतेक नागरिक का मौलिक करतव्य होगा तो fundamental duties जो हमारे constitution में अड़ की गई है जिनकी संख्या कुल है 11 तो आर्टिकल 15A में इनकी जो है इनको insert किया गया तो 15A के ही भाग है कुल है 11 तो 15A और G है ना इस नंबर पर हमारा जो यह fundamental duty है यह mentioned है तो इसको ध्यान रखेंगे एक बार हो सके तो यह पूरे 11 की list देखें क कौन सा कहां पर है ओपरेशन पोलो किस से जुड़ा हुआ है तो यह प्रकार का military action था इंडिपेंडेंस के बाद जिब जितने भी princely states थे उनको unified किया जा रहा था भारत के अंतरगत तो हैदराबाद के जो यहां पे निजाम थे मना कर रहे थे तो इनको merge करने के लिए एक military action यहां पर पलब भाई पटेल जी ने conduct कर वाया था ओप्शन डी बारती सम्विधान के कि सनुचेत के अंतरगा तकहिल भारती सेवाँ का प्रावधान किया गया है तो भारत में तीन प्रकार की ओल इंडिया सर्विसेज होती है इनका जो उलेख है सम्विधान के आर्टिकल 312 में बारती सम्विधान की छटी अनुसूची निमनलकित में से किन राज्यों के जनजाती छेत्रों के प्रशाचन से संबंदित है तो constitution में जो कुल बार अनुसूची है उनमें अलग-अलग विशे है उसी में छटी अनुसू में चार राज्यों के बारें प्रावधान है असम, मिघालय, मिजोराम और त्रिपुरा तो इन विकल्पों में देखेंगे तो हमें तीन नाम यहां पर मिल रहे हैं ठीक हाला कि चारों के नाम ध्यान रखेगा हमने आपको बता दिया अभी भारत के निमनलकित राज्यों मे एक तरीकी से हो जाता है कि जन संग्या के दिष्टी से तो हम बता सकते हैं अब छेत्रफल इतना बहुत याद नहीं होता कई बार है कि कौन सा तीसरे चौथे नंबर पर है तो थोड़ा ध्यान से इस वज़े से कम सकम शुरू के तीन चार पोजिशन पर जो स्टेट होते है कोई भी डेटा पढ़ते हैं तो यह पढ़ना ज़रूरी होता है तो अब यहां पर बैसिकली सबसे टॉप पॉपलेस स्टेट कौन सा था उत्तरप्रदेश सेकेंड पोजिशन पर था मद्यप्रदेश चेक है और अगर हम उसकी बात करें छेत्रफल के दिस्टी से तीसरे स् इसमें से कॉमन निकल के आ रहा था इसका अंसर तो इसमें विकल्प देखते हैं एक बार ठीक डी ऑप्शन हमारा जो है वो ठीक हो जाएगा बंकिम चंद चटर जी ने एक प्रसिदू पन्यास लिखा था आनंद मठ तो यह बिसिकली किस की जो है स्टोरी पे बेज़ था को तो देखेंगे हमारे जो है यह ब्रेटिश काल में सन्यासी विद्रोव हुआ था ठीक है बेस्टन रिजन में सॉर्ड वेस्टन मने इस्टन रिजन में तो उस पर ही आधारित था यह और मुख के रूप से जो सन्यासी रिवोल्ट हुआ था बेंगौल में तो यह जो इनके विरुद्ध एक प्रगार का रिवोल्ट था तो इसको भी ध्यान रखेंगे बीतर गाउं मंदिर कहां पर रिस्ते था तो ये कानपूर में है ठीक है जो अजन्ता केव से कई सारी हैं तो जो पहली केव है वहां पर इस सुचित्र का मतलब मेंचन किया गया है अप्शन बी हिंदी के कुछ क्वेशन को देखेंगे अंगूठी का नग होना तो अंगूठी जैसे आप लोग कुछ पहनते होंगे न रिंग्स उसमें कुछ अलग अलग जो है प्रेशेस स्टोन्स को लगवा करके लोग पहनते हैं तो यह क्या दर्शाता है कि दोनों एक दूसरे के अनुरूप हैं यह इसका यहां से अर्थ निकलता है विकल्प डी को चुनेंगे समुद्र मंतन आपने पौराणी कथाओं में सुना या पड़ा होगा ठीक है तो वही मुहावरे के रूप में यूज करते हैं तो इसका अर्थ क्या होगा तो समुद्र क्या है बहुत विशायकाल जो है जल का एक समू है उसको मतना है न दही की तरह आसान काम नहीं है ठीक ह से और परिश्रम करना होगा जाएगा काला अक्षर भैस बराबर इसका अर्थ क्या होगा यह सब मुहावरे हैं इसी अनपढ़ विक्ति के लिए हम इसको यूज कर सकते हैं जो पढ़ना लिखना ना जानता हो तो दोनों में अंतर कर पाना उस सम्भभ नहीं होगा आगे नाथ न पीछे पगहा, जानवरों के संदर में इस मुहाफरे को एक तरीके से हम समस्ते हैं, माली जा आपकी घर में कोई गाय हो, या बैल का एक्जामपल लेंगे, तो बैल के नाक में नाथ दिया जाता है, उसको एक तरीके से ऐसे जो स्ट्रिक्ट करने के लिए, कंट दन रहित, यम का परियावाची इसमें से कौन सा नहीं है, तो भानुजा यमुना का परियावाची होता है, यह और हो जाएगा, नेक्स्ट है, गदहा का परियावाची कौन सा नहीं है, गदहा जो होता है, उसके लिए यूज करते हैं, तो गदहा, खर, रासब, दूसर, य धंडे का जंडा निशान पता का दोज यह सब कह सकते हैं नेक्स्ट है खल का परियावाची कौन सा नहीं है तो यहां पे दुष्ट अधम निर्शन से यह सब खल से समंदित हैं परियावाची पक्शी का इसमें चंत्रमा का परियावाची कौन सा नहीं है तो ध्यूति नहीं होगा एकापति विदू हिमकर यह सब जो होते हैं राकेश लिस्ट देखेगा जल यानि पानी का परियावाची इसमें से कौन सा है तो सलिल हो जाएगा ठीक है रसना जैसे होता है ये जीब का परियावाची होता है ठीक है इसको ध्यान रिकेंगे के हरी और गयंद जराब लोग कॉमेंट करके बताईए तो पॉलिटी में आपने पढ़ा होगा ओर्डिनेंस जब सेशन नहीं होता पर्लियमेंट का या फिर स्टेट में लेजिसलेटिव असेंबली का तो गवर्नर या फिर प्रेसिडेंट यहां पर केंजस्तर पर ओर्डिनेंस ला सकते हैं जो की एक लॉग के तरीके काम करता है इसका विलोम शब्द देखेंगे सम्मुक का विलोम बताना है तो यह होता है विमुक संपन इसका विलोम अगर हम बात करें फिर सदेखेंगे संपन तो यह होता है विपन यहां पर सी ऑप्शन शाश्वत का विलोम बताना है तो यह नश्वर होता है ठीक है नीरस का विलोम हो जा उससे अनुतेड होने की आशंका है डी विकल्प हमारा सईयो का इसमें ठीक इनी सब बातों के साथ यहां पर हमने इस वीडियो को कम्प्लीट किया है प्लीज सारे क्वेशन्स को देखें प्रक्टिस अब करते चलें टाइम आपके पास बहुत कम है इसके आगे की क्वेशन्स